हमारी ये दुनिया रहस्यों से भरी पड़ी है। इस डायलॉग को मैं शायद कई वीडियोस में बोल चुका हूं और आप भी इस डायलॉग को सुन सुनकर पक गए होंगे। इसीलिए सबसे ज़्यादा कमेंट्स मेरी वीडियोस पर यही आती हैं कि मैं पहले की तरह मिस्टीरियस वीडियोस क्यों नहीं बनाता। पहले मैं दुनिया में घटी रहस्यमय और डरावनी घटनाओं पर वीडियोस लेकर आता था जिसे आप बहुत ज़्यादा पसंद करते थे, लेकिन अब मैं ज़्यादातर रिलीजियस वीडियोस बनाने लगा हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो के नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं, क्या आप मिस्टीरियस वीडियोस देखना पसंद करोगे? अगर आप सच में मिस्टीरियस और स्कैरी वीडियोस देखना पसंद करते हो तो आगे हम इस पूरी सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। इसमें आज हम एक ऐसी ट्रेन के बारे में बात करने वाले हैं जिसे दुनिया की सबसे रहस्यमय ट्रेन कहा जाता है। इसे जो भी देखता है वो डर जाता है। इसके पीछे का इतिहास सुनकर शायद आपको भी डर लगने लगेगा। मेरा यकीन कीजिए, इस ट्रेन की कहानी ही कुछ ऐसी है, एक ऐसी मिस्ट्री जिसे आज तक सुलझाया नहीं जा पाया है। जो भी इस कहानी को सुनता है उसे एक अजीब सा एहसास होता है। एक रहस्यमय ट्रेन जो किसी किसी को नजर आती है और उसमें 104 पैसेंजर्स जो आज भी लोगों को नजर आते हैं। तो दोस्तों, मैं हूं पुनीत और स्वागत करता हूं हमारे चैनल पुनीत वे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये बात है जून 1911 की। इटली में एक ट्रेन बनाने वाली कंपनी ज़ेनेटी ने नई ट्रेन्स बनाई थी और इस ट्रेन की प्रमोशन करने के लिए उसे कुछ नई तरकीब चाहिए थी। तो उन्होंने ये सोचा क्यों ना इस ट्रेन में फ्री टिकट्स दी जाएं। इस टिकट्स को देने के लिए उन्होंने एक कंडीशन रखी थी कि ये टिकट्स देश के खास लोगों को मिलने वाली थी, यानी कि सबसे अमीर, जो शोहरत पा चुके थे, जिनके पास सबसे ज़्यादा पैसा था। उन्होंने ऐसे लोगों को ढूंढा और उन्हें टिकट दी। ट्रेन बहुत ही अच्छी थी, उस समय में सबसे आधुनिक ट्रेन मानी जाती थी और वो इटली में चलने वाली थी। इसमें सभी फैसिलिटीज़ दी गई थी और वो भी पहले 100 पैसेंजर्स को बिल्कुल फ्री में। ये 100 अमीर पैसेंजर्स इस ट्रेन में बैठ गए। उन्हें बढ़िया बढ़िया ड्रिंक दी गई, उन्हें बढ़िया बढ़िया खाना दिया गया। उसके बाद जब वो ट्रेन में बैठे हुए थे तो ट्रेन चलनी शुरू हो गई। इसमें 6 क्रू मेंबर्स थे, यानी कि कुल लोगों की संख्या थी 106। ये ट्रेन बहुत ही अच्छी जाती गई और सबको लग रहा था कि ये बहुत ज़्यादा फेमस होगी, क्योंकि उस समय इटली के हर न्यूज़पेपर ने इसके बारे में खबर छापी थी कि किस तरह से नई ट्रेन आई है जिसमें सभी शोहरत पा चुके लोग बैठे हुए हैं, उन्होंने इसे पसंद किया है और ये एक तरह से लोगों के दिमाग पर छा चुकी थी, क्योंकि सबसे अमीर लोग जो करते हैं बाकी सब भी उसे फॉलो करते हैं।
तो ये ट्रेन उस समय वहां की सबसे बड़ी पहाड़ी में बनी एक टनल से गुजरनी थी, यानी कि उस टनल को दुनिया की सबसे लंबी टनल कहा जाता था जो उस समय इटली में बनी हुई थी। लेकिन जैसे ही ट्रेन टनल के लगभग करीब पहुंची, वहां पर धुआं छाना शुरू हो गया। सभी पैसेंजर्स ये देख रहे थे कि यहां पर धुआं कैसे आ गया है। ये धुआं बिल्कुल सफेद कलर का जैसे ट्रेन को अपने आगोश में ले रहा था। सभी पैसेंजर्स डरने लगे थे और उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा था कि इस धुएं के आसपास नजर क्यों नहीं आ रहा है। हर पैसेंजर डरने लगा, लेकिन दो पैसेंजर्स ऐसे थे जो बहुत ज़्यादा डर चुके थे। उन्हें लगा कि अब उनकी जान जाने वाली है। पता नहीं क्या सोचा उन्होंने, लेकिन उन्हें लगा कि वो मरने वाले हैं, इसलिए उन्होंने ट्रेन का दरवाज़ा खोला और उससे छलांग लगा दी। चलती हुई ट्रेन से दो लोगों ने सिर्फ इसलिए छलांग लगा दी क्योंकि वहां पर बहुत ज़्यादा धुआं आ चुका था, यानी कि ट्रेन के अंदर भी धुआं आ गया था, लेकिन उनका दम नहीं घुट रहा था। फिर भी वो घबराकर ट्रेन से बाहर कूद पड़े। उसके बाद वो ट्रेन उस टनल के अंदर चली गई या धुएं में गायब हो गई। उन दोनों को पता ही नहीं लगा हुआ क्या है। उसके बाद वो पैसेंजर्स थोड़ी होश की हालत में आए और उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया। उन्हें रास्ते पर पाया गया था और अस्पताल में उनकी दिमागी हालत भी बिल्कुल बिगड़ चुकी थी। उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाने के बाद लगभग कई महीने लग गए उन्हें सही से बोलने में, यानी उन्हें बहुत ज़्यादा चोट लगी हुई थी। लेकिन जब उन्हें होश आया तो उन्होंने इस पूरी सच्चाई को बताया कि कैसे ट्रेन धुएं में गायब हो गई और उन्हें भी ये पता चला कि ट्रेन गायब हो चुकी है, उस टनल से कभी वो ट्रेन बाहर निकली ही नहीं। 1911 में एक पूरी की पूरी ट्रेन जिसमें 106 पैसेंजर्स थे, यानी कि दो पैसेंजर्स बाहर आ गए तो कुल बचे 104। 104 पैसेंजर्स के साथ पूरी की पूरी ट्रेन टनल के अंदर गायब हो गई और पूरे न्यूज़पेपर्स इस न्यूज़ से भरे पड़े थे। किसी को पता ही नहीं कि भाई पटरी से एक पूरी की पूरी ट्रेन गायब हो गई और वो गई कहाँ, किसी को समझ में ही नहीं आया। और ये रातों रात खबर बन गई। कहीं पर भी उन्हें ट्रेन मिली ही नहीं, यानी कि इटली में ट्रेन मिली ही नहीं। उसके बाद न्यूज़ रिपोर्टर्स ढूंढने में लग गए, भाई ट्रेन गई कहाँ, एक भरी हुई ट्रेन कहाँ चली गई, किसी को समझ में नहीं आया। इसके बाद एक न्यूज़ रिपोर्टर ने इस पर रिसर्च शुरू कर दी। वो दुनिया के अलग अलग हिस्सों में जाकर न्यूज़ इकट्ठी कर रहा था, रिसर्च कर रहा था, बुक्स पढ़ रहा था कि ऐसी ट्रेन कहाँ जा सकती है, क्या हादसा हो सकता है। तब वो पहुंचा मैक्सिको में, जहां पर उसे पता लगा भाई ये ट्रेन मैक्सिको में पाई गई थी। यानी कि वो ट्रेन इटली से मैक्सिको में पहुंच गई। लेकिन यहां पर सबसे हैरानी वाली बात सुनिए, वो ट्रेन की खबर मिली है उन्हें 1840 की। वहां कई बुक्स उन्होंने पढ़ी, तब उन्होंने पाया कि वहां 104 पैसेंजर्स एक पागल खाने में भर्ती करवाए गए थे और वो इटालियन भाषा बोल रहे थे। उन्हें समझ में ही नहीं आ रहा था कि उनसे बात कैसे करनी है। यानी कि मैक्सिको में मैक्सिकन भाषा चलती है और इटालियन लोग 104 जिनकी दिमागी हालत खराब हो चुकी थी, वो अजीब अजीब बातें कर रहे थे, वो मैक्सिको में कैसे पहुंच गए, वो भी एक ट्रेन में, और वो भी 1840 में। भाई 71 साल पीछे चली गई वो ट्रेन, तो वो कैसे समझ पाते। उन्होंने कपड़े भी बिल्कुल अलग से पहने थे, यानी कि भाई 1911 के लोग 1840 में पहुंच गए। और सबसे हैरानी वाली बात कि वो 104 लोग भी वहां से गायब हो गए थे और वो ट्रेन भी बाद में नहीं मिली। यानी कि जिस पटरी पर वो ट्रेन मिली थी, लोगों को समझ में नहीं आ रहा था वो कैसी ट्रेन है। उससे 104 पागल लोग जो इटालियन बोल रहे थे मैक्सिको में, उन्हें पागल खाने में भर्ती करवाया गया और वो 104 लोग पागल खाने से गायब हो गए। वो ट्रेन पटरी से गायब हो गई, वो भी इतिहास में पहुंचकर, और किसी को उसके बाद पता ही नहीं चला वो ट्रेन कहाँ गई, वो पैसेंजर्स कहाँ गए। उसके बाद अमेरिका, इटली, मैक्सिको, कई जगह पर ट्रेन की पटरी जहां पर बंद है, बिल्कुल ट्रेन नहीं चलती, वहां पर वो ट्रेन लोगों को दिखाई देती है। वो ट्रेन लोगों को बिल्कुल सामने से चलती हुई दिखाई देती है। वहां धुंध पड़ जाती है और वो ट्रेन की आवाज़ आती है, लोगों की चीखने की आवाज़ आती है और बिल्कुल सन्नाटा छा जाता है और धुआं गायब, वो ट्रेन गायब। इस स्टोरी को आप इंटरनेट पर ढूंढ सकते हैं और आप भी इसे पढ़कर हैरान हो जाएंगे। हर जगह पर इसे अनसॉल्व्ड मिस्ट्री कहा जाता है, लेकिन आज भी ये ट्रेन लोगों को नजर आती है। क्या ये किसी टाइम लूप में फंस गई है या ये bhootiya train बन गई है जो दुनिया के अलग अलग कोने में पहुंच जाती है और फिर गायब हो जाती है? और भाई 104 पैसेंजर्स गए कहाँ? अगर वो पागलखाने में गए थे इतिहास में, तो वहां से गायब कैसे हो गए? और ऐसे ट्रेन स्टेशंस या ट्रेन्स पूरी दुनिया में मौजूद हैं जहां पर भूतिया घटनाएं होती हैं। भारत के बंगाल में एक ट्रेन स्टेशन है बेगुन कोदार, जहां पर लोगों को एक bhootiya train नजर आती है। इसी के साथ वहां पर भूत प्रेत भी नजर आते हैं और इसे बंद कर दिया गया था सिर्फ इसीलिए क्योंकि वहां पर लोगों को भूत नजर आते हैं। अगर आपको भूत प्रेत देखने हैं तो आप वहां पर जा सकते हैं। वैसे सुना है वहां पर अब भूत नजर नहीं आते, शायद वो भूत वहां से जा चुके हैं, शायद वो भी किसी इतिहास के कोने में पहुंच गए होंगे। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको हॉरर मिस्टीरियस वीडियोस देखना पसंद है तो मैं इस सीरीज़ को कंटिन्यू करूंगा और देश और दुनिया की रहस्यमय वीडियोस ढूंढकर ज़रूर लाऊंगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.